ओके, सो आज के दिन का दूसरा मुकाबला खेला जाएगा Gujarat Giants versus Bengaluru Bulls के बीच में। एक तरफ होम टीम गुजरात जायंट्स की टीम एंड एक तरफ बेंगलुरु बुल्स। सो PKL 10 का पहला मुकाबला खेलने वाली है। क्या है दोनों टीम्स के Starting 7 एंड क्या गुजरात जायंट्स की टीम लगातार दो बार जीत पाएगी? आइए इस मैच का इस वीडियो में प्रीव्यू करते हैं। फटाफट मैच की इन्फॉर्मेशन पर नजर डाल लेते हैं। मैच नंबर फोर जो यहाँ पे Gujarat Giants versus Bengaluru Bulls के बीच में खेला जाएगा रात के नौ बजे EK arena by Transstadia Ahmedabad में। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर नजर डाले तो यहाँ पे दोनों ही टीम्स 11 बार भिड़ चुकी है, जहां पे गुजरात जायंट्स की टीम पांच बार जीती है, बेंगलुरु बुल्स की टीम पांच बार जीती है एंड एक बार जो मैच है वो यहाँ पे टाई हुआ है। पिछले बार जब दोनों टीम्स भिड़ी थी पीकेएल नाइन में तो बेंगलुरु बुल्स की टीम ने गुजरात जायंट्स को सात पॉइंट से हराया था। अब देखते हैं इस मैच में क्या होता है। गुजरात जायंट्स की Starting 7 पे नजर डाल लेते तो आप देख सकते हो ये Starting 7 पिछले मुकाबले में भी थी, जहां पे हमें राकेश सुंगरोया, रोहित गुलिया, मोहम्मद नबी बख्श, सौरभ गुलिया, अरकम शेख, सोमवीर गुलिया एंड फजल अत्राचली देखने को मिल गए। प्रतीक दैया को सब्स्टिट्यूट में रखा गया एंड उनकी जगह पे नबी बख्श को रखा गया। नबी बख्श ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया एंड सोनू का Starting 7 में वो आपको आगे बताने वाला हूँ। बेंगलुरु बुल्स की Starting 7 की बात की जाए तो आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, जहां पे हमें भरत हुड्डा, विकास कंडोला, नीरज नरवाल, सुरजीत सिंह, विशाल लाथर, सौरभ नंदल एंड अमन अंतिल देखने को मिल जाएंगे। ये यहाँ पे बेंगलुरु बुल्स की सेवन रहने वाली है पहले मुकाबले के लिए। अब दोनों ही टीम्स के Starting 7 को कंपेयर करें इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कल का दिन पहला दिन था PKL 10 का एंड बहुत ही अच्छे तरीके से हमने कवरेज किया पूरे मैच के, जो भी मैच के अपडेट्स थे, स्कोर कार्ड थे, किसने प्लेयर का माइलस्टोन कंप्लीट हुआ एंड बहुत कुछ आपको Telegram पे एक्सक्लूसिव देखने को मिल जाएगा। अगर आपको हर एक अपडेट सबसे पहले जानना है तो आप हमारे ऑफिशियल Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो at the rate sports seven आपको सर्च करना है, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको अपने Telegram चैनल का लिंक दे देने वाला हूँ, फटाफट ज्वाइन कर लो। दोनों टीम्स की Starting 7 को कंपेयर कर लेते हैं। गुजरात जायंट्स की बात की जाए तो आप देख सकते हो जहां पर हमें राकेश सुंगरोया, रोहित गुलिया, नबी बख्श देखने को मिल जाए। नबी बख्श की जगह पे आप सोनू को भी प्रिटेंड कर सकते हो। एंड बेंगलुरु बुल्स की बात की जाए तो हमें भरत हुड्डा, विकास कंडोला एंड नीरज नरवाल देखने को मिल जाएंगे। साफ साफ यहाँ पे दिख रहा है कि ज्यादा एक्सपीरियंस एंड ज्यादा एक्सप्लोसिव रेडर्स यहाँ पे बेंगलुरु बुल्स के खेमे में है एंड रेडिंग यूनिट सीधे से बेंगलुरु बुल्स का ज्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। डिफेंस की बात की जाए तो कवर डिफेंडर्स में गुजरात के पास सौरभ गुलिया है, अरकम शेख है, वहीं पे बेंगलोर के पास सुरजीत सिंह है एंड विशाल लाथर है। एंड अगेन मुझे लगता है कि कवर के मामले में Surjeet and Vishal Lathar Saurabh and Arkam Sheikh से आगे चल रहे हैं एंड डिफेंस में कवर का बेंगलुरु बुल्स का ज्यादा अच्छा है। कॉर्नर डिफेंडर्स की बात की जाए तो गुजरात के पास सोमबीर है, फजल है एंड वहीं पे बेंगलोर के पास सौरभ नंदल एंड अमन अंतिल है। तो दोनों ही टीम्स के पास बराबर का यहाँ पे कॉर्नर डिफेंस है एंड मजा आने वाला है जब दोनों ही टीम्स की डिफेंस कैसा परफॉर्मेंस दिखाती है कॉर्नर के मामले में। तो ओवरऑल देखा जाए तो बेंगलुरु बुल्स का डिफेंस यूनिट रेडिंग यूनिट के साथ बहुत ज्यादा स्ट्रांग देखने को मिल रहा है। अब ऑन पेपर तो बेंगलुरु बुल्स की टीम मजबूत है यूपी योद्धास की तरह, अब कैसा परफॉर्मेंस दिखाती है वो तो हमें आज के दिन ही पता चलेगा। कौन से खिलाड़ियों पे नजरें रहने वाली है आज के इस मुकाबले में। तो मुझे लगता है कि गुजरात जायंट्स की टीम की तरफ से नबी बख्श पे सबकी नजरें रहेगी। काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया, जहां पे बहुत सारे जन सोच रहे थे कि इनको Starting 7 में मौका नहीं दिया जाएगा, इनको मेन लाइनअप में मौका दिया गया, काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है। चार टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया जिसमें एक सुपर टैकल भी शामिल था, तो ओवरऑल काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। बेंगलुरु बुल्स की बात की जाए तो बेंगलुरु बुल्स के खेमे से मुझे लगता है कि विकास कंडोला पे सबकी नजरें रहने वाली है। जिस तरीके से इन्होंने पीकेएल में ओवरऑल परफॉर्मेंस दिखाया है, पिछला सीजन खाली खाली सा था, लेकिन इस बार मुझे लगता है कि कमबैक करेंगे। 24 मैचेस में 139 पॉइंट स्कोर किया था एंड मुझे लगता है कि आज के इस मुकाबले में अच्छा प्रदर्शन दिखा सकते हैं। मेरे प्रेडिक्शन के बारे में बात करते हैं, मुझे क्या लगता है कि इस मैच के लिए क्या प्रेडिक्शन रहने वाली है। तो मेरा पहला प्रेडिक्शन है कि विकास कंडोला इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया। एंड दूसरा प्रेडिक्शन ये है कि बेंगलोर या फिर गुजरात के टीम से कोई भी एक डिफेंडर हाई फाई स्कोर करेगा, यानी कि कोई भी एक डिफेंडर आज के मुकाबले में हाई फाई स्कोर करेगा, तो ये तो चांस है कि ये सही हो सकता है। एंड तीसरा प्रेडिक्शन ये है कि ये मुकाबला बेंगलुरु बुल्स की टीम जीतेगी। अब मेरा प्रेडिक्शन तो हमेशा उल्टा जाता है। अब आपको क्या लगता है, क्या गुजरात जायंट्स की टीम जीतेगी या फिर बेंगलुरु बुल्स की टीम जीतेगी? अगर आपको लगता है कि गुजरात की टीम जीतेगी तो आप ऑरेंज हार्ट कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो, एंड अगर आपको लगता है कि बेंगलोर की टीम जीतेगी तो आप रेड हार्ट मेंशन कर सकते हो। तो अभी फिलहाल आज का जो पहला मुकाबला है उस पर भी नजरें रहने वाली, जो यहाँ पे तमिल थलाइवाज एंड दबंग दिल्ली के बीच में खेला जाएगा। इस मैच का प्रीव्यू वीडियो नहीं देखा तो आप क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.